दोस्तो हमलोग जानता है जो स्टील कोएन है 1-2 रूपिया वाला कि उसका बीच कौपन निकल के जो कोएन 1-2 रूपिया 5 रूपिया जो निकला था एक copper nickel वाला coin आभी market में नहीं मिल रहा है क्यूंकि ए आभी collector का घर में पहुँच गया तो दोस्तो ए जो copper nickel coin कुछ-कुछ दुकांदारों से आपका हाद में आ सकता है तो दोस्तो इसका जो face value है एक रूपिया दो रूपिया या पाँज रूपिया इसमें बहुत सारे damage coin भी चला आता है तो ओ डैमेज कॉइन कभी भी ज्यादा दम में नहीं बिखता है लेकिन जो face value है एक coin का उसका उपर जरूपिया कुछ एक्स्टा मिलेगा तो दोस्तो इसमें जैसे इंडिया मिल्ड वाला coin है उसके अंदर foreign मिल्ड का भी कुछ coin है लेकिन एक coin copper nickel होना चाहिए जो एक रूपिया coin दो रूपिया 5 रूपिया coin जितना भी damage coin हो वह भी market में बिखता है केजी क्या हिसाब से हो तो केजी का हिसाब से हो और पीश का हिसाब से इसमें जो face value है एक रूपिया दो रूपिया या 5 रूपिया उससे थोड़ा बहुत ज्यादा जरूर मिलता है क्योंकि कि दो रूपिया का जो सिक्के है कौपन निकल बाला वह जितना भी damage हो वह केजी हिसाब से market में सेल करने जाएगा तो उसमें 25-30 पैसा आपको ज्यादा मिलेगे यानि दो रूपिया जो सिक्के है वह दो रूपिया शिक्के दो रूपिया 20 पैसा 25 पैसा 30 पैसा 40 पैसा उसमें ज्यादा मिलेगा ऐसा भी एक रूपिया का जो सिक्के है उसमें भी मिलेगा और 5 रूपिया शिक्के भी मिलेगा तो दोस्तों जितना डेमेज कोईन अब लोग का हाथ में आएगा कॉपल निकल वाला उसको समल के राखिए उसके बाद ज्यादा हो जाएगा आप के जी एक के जी जितना भी हो आप इंटरनेट में डाल दीजिए देखिए तुरांत शेल हो जाएगा तो दोस्तों आज के लिए इतना ही सबका म मेरा नमसकार मेरा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए शेयर कीजिए